हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ जिया और मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी Indian style macaroni pasta. ये जो पास्ता है बच्चों का बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है। आप बच्चों को छोटी मोटी भूख के लिए कभी भी बना के दे सकते हो। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो वीडियो को फुल वॉच करें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो मैक्रोनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी मैक्रोनी लिया है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हो। वीडियो ज़रा सा अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। सबसे पहले मैक्रोनी को हम पानी के अंदर तीन से चार मिनट तक उबाल लेते हैं। तो गैस के ऊपर मैंने रख दिया है पतीला और इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक। पानी को उबाल आने के बाद ही हम इसके अंदर अपनी मैक्रोनी या पास्ता डालेंगे। अगर पानी में उबाल नहीं आए तो कभी भी आपको मैक्रोनी या पास्ता नहीं डालना है, नहीं तो आपकी जो मैक्रोनी है वो पतीले के अंदर चिपक जाएगी। तो जैसे ही हम डालेंगे इसको चम्मच की सहायता से चला देंगे, क्योंकि ये मैक्रोनी होती है वो चिपकती है और इसको हमें मीडियम फ्लेम पर खुला ही पकाना है। तो लगभग इसको चार से पाँच मिनट ही पकाएँगे हम, ज़्यादा नहीं पकाएँगे। पास्ता को लगभग हमें चार से पाँच मिनट ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो हमारे पास्ता है वो गल जाएगा। अब इस पास्ता को हम छलनी के अंदर निकाल लेंगे और उसके ऊपर तीन से चार गिलास हम ठंडे पानी के डालेंगे। पास्ता को लगभग चार से पाँच मिनट के लिए हमें ठंडे पानी में ही डाल के रखना है। जैसे ही आप ठंडे पानी में डालोगे तो आप देखोगे पास्ता एकदम से सॉफ्ट भी हो जाएँगे और फूल के डबल हो जाएँगे। तो पास्ता हमारे पानी में ही है, तब तक इस पास्ता को हम छोंक लगा लेते हैं। तो कढ़ाई के अंदर मैंने डाल दिया है तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाए, इसके बाद इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा और एक पिंच इसमें हम डालेंगे हींग। हींग डालने से पास्ता के अंदर अच्छी खुशबू आती है। तो अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो छोटे बच्चों को इस तरीके से पास्ता मैक्रोनी ज़रूर बना के दीजिए, यकीन मानिए खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो जीरा अच्छी तरीके से चटक जाए, उसके बाद इसमें हम डालेंगे प्याज, हरी मिर्च और गाजर। आपके पास जो भी सब्जी है, अगर आप छोटे बच्चों के लिए बना रहे हो तो छोटे छोटे पीसेज में जो भी सब्जी है आप इसके अंदर डाल सकते हो। तो प्याज, हरी मिर्च, टमाटर भी डालेंगे इसके अंदर हम। इनको दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से भून लेते हैं। प्याज और टमाटर को, गाजर को हमें ज़्यादा नहीं गलाना है, लगभग पचास परसेंट तक ही इनको हमें पकाना है। तो दो से तीन मिनट तक मैंने इन सब्जियों को अच्छी तरीके से पका लिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़े से मसाले। मसालों में हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम डालेंगे नमक, एक चम्मच इसमें हम डालेंगे सॉस। ये मैंने आधा नींबू का जूस लिया है। अगर आपके पास नींबू का जूस नहीं है तो आप इसकी जगह पर विनेगर भी यूज़ कर सकते हो। विनेगर या नींबू डालने से पास्ता के अंदर अच्छा खट्टा खट्टापन आता है, तो इससे ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं।
अब इसके अंदर हम एक चम्मच डालेंगे पास्ता मसाला। पास्ता मसाला का पैकेट है वो बाज़ार में दस रुपये का आसानी से मिल जाता है। तो मसाला डालने के बाद लगभग एक से डेढ़ मिनट तक इसको पका लेते हैं। उधर हमने पास्ता भी पानी के अंदर रख रखा है, उसको मैंने अलग रख दिया ताकि सारा एक्स्ट्रा का पानी निकल जाए। अब इसके अंदर हम पास्ता या अपनी मकरोनी को डाल देते हैं। तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लेते हैं ताकि सारे मसाले पास्ता के अंदर अच्छी तरीके से चले जाए। अगर आप भी अपने घर पर इस तरीके से बच्चों को पास्ता बना के दोगे तो यकीन मानिए बच्चे हफ़्ते में तीन से चार दिन टिफ़िन में भी यही लेके जाएँगे, इतने टेस्टी ये बनते हैं। तो मैं इसको ढक के लगभग दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर और पका लेती हूँ। तो दो से तीन मिनट मैंने पास्ता को अच्छी तरीके से और पका लिया है। फाइनली पास्ता बन के हमारा तैयार है। तो आई होप आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना दो तो दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो फाइनली गर्मा गर्म पास्ता बन के हमारा तैयार है। मेरे इस तरीके से आप अपने घर पर एक बार पास्ता है वो ज़रूर बनाइएगा। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो अब सारे पास्तों को हम निकाल लेते हैं प्लेट के अंदर। आप देख सकते हो जितना ये दिखने में अच्छा लग रहा है, उतना ये खाने में भी टेस्टी है। तो ये लीजिए जी गर्मा गर्म पास्ता बनके हमारा तैयार है।